नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel State Zob. दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों छोटे यूट्यूबर हो, आपकी एक सब्सक्राइब हमारे लिए मायने रखता है। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है क्योंकि ये सात टोटल 87 पेज का एक नोटिफिकेशन है। मैं पूरा नहीं बताऊंगा, जितना आपको ज़रूरी है, जो डिटेल्स आपको चाहिए होगा मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा। मोटे तौर पर डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा कंप्लीट। बाद में आप लोग कमेंट सेक्शन में जो बात मैं ऑलरेडी वीडियो में बोल चुका हूँ वो मत पूछिएगा, ठीक है। इसलिए थोड़ा धीरज रखिए और वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों ये नोटिफिकेशन 8 तारीख को निकला है, 8 अप्रैल 2024 को निकला है, देख सकते हैं आप। और इसका जो एप्लीकेशन रिसीव का लास्ट डेट है वो 7 मई 2024 है। ऑनलाइन अप्लाई ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। पोस्ट किया क्या है आ रहा हो दोस्तों। Last date to making online fee payment 8 मई 2024 के अंदर आप लोगों को ऑनलाइन जो पेमेंट है वो आप लोगों को देना होगा। और करेक्शन एप्लीकेशन करेक्शन विंडो खुलेगा 10 मई से 10 और 11 में, 2 दिन आप लोगों को मिलेगा। अगर एप्लीकेशन में अगर कोई गलती हो जाता है, अगर आप करेक्शन करना चाहते हो तो वो आपको करने के लिए 11, 10 और 11 में मिलेगा, ठीक है। उसके बाद एग्ज़ाम, 2 एग्ज़ाम होगा। Schedule of tier 1 computer based examination जो जून जुलाई 2024 में होने वाला है। उसके बाद टायर 2 कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम जो जिसका डेट बाद में आपको नोटिफाई किया जाएगा। अगर पहला एग्जाम आप पास हो जाते हो तो आपको बाद में आपके जीमेल के थ्रू आपको मेल करके या फिर आपको फ़ोन करके आपका एग्जाम का डेट आपको बोल दिया जाएगा, ठीक है। आइए दोस्तों पोस्ट देखते हैं। ये देखिए पे स्केल जो है, पे स्केल जो पोस्ट क्या क्या है दोस्तों यहाँ पर LDC lower division clerk अथवा जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट JSA, ठीक है, एक ही पोस्ट है। अब LDC भी बोल सकते हो, जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट भी बोल सकते हो। इसके लिए आपको लेवल 2 का वेतन मिलेगा जिसमें 19,900 से लेकर 63,200 बेसिक पे स्केल के हिसाब से आप लोगों को सैलरी मिलेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों data entry operator pay level 4 मिलेगा, 25,500 से लेकर 81,100 आप लोगों को मिलने वाला है। एंड लेवल 5 भी मिलेगा डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कुछ जगहों पे, वो 29,200 से लेकर 92,300 आप लोगों को मिलेगा। उसके बाद data entry operator grade A जिसको लेवल 4 का सैलरी मिलेगा 25,500 टू 81,100 मिल गए ये आपको सैलरी। दोस्तों देखिए वैकेंसी के बारे में अभी जो बोला है, बोला है टेंटेटिव वैकेंसी, ये जो अनुमानिक एक वैकेंसी दिया गया है 3702 वैकेंसी होगा। और ये कास्ट वाइज किस कास्ट को कितना पोस्ट मिलेगा और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कितना पोस्ट है, LDC के लिए कितना पोस्ट है, वो यहाँ पर बोला गया है due course, determine in the due course, यानी आपका जो अप्लाई ऑनलाइन अप्लाई साथ में लास्ट डेट है, इसके बीच में ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर क्लियरली दिया गया है दोस्तों। ये along with the post wise and category wise vacancy detail will be made available in the official website www.ssc.gov.in, इसमें आपको अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। कैंडिडेट्स कॉर्नर ऑप्शन, उसके बाद टेंटेटिव वैकेंसी ऑप्शन पे आपको मिल जाएगा इस वेबसाइट में जाने से, ठीक है।
अभी कास्ट वाइज और पोस्ट वाइज वैकेंसी नहीं आया है, ठीक है। जिनको भी अप्लाई करना है आप इसे आप तैयारी शुरू कर सकते हो, ठीक है। मोटे तौर पर यहाँ पर आप लोगों को जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट कौन कौन अप्लाई कर सकते हो, किस प्रकार का पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हो दिया हुआ है। ऑल इंडियन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। एसएससी का जॉब है, स्टाफ सिलेक्शन इंडिया गवर्नमेंट का जोन कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं। Candidate must be either citizen, a citizen in India, subject subject of Nepal अथवा सब्जेक्ट ऑफ भूटान, भूटान से नेपाल से भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, आपका जो एज लिमिट चाहिए वो आपका आयु एक अगस्त 2024 के अनुसार आपका आयु होना चाहिए सत्ताईस अठारह से लेकर सत्ताईस ईयर, मिनिमम अठारह मैक्सिमम सत्ताईस। और आपका जन्म 2 अगस्त 1997 से पहले नहीं होना चाहिए और 1 अगस्त 2006 की बात नहीं होना चाहिए अगर आप यूआर जनरल कैटेगरी से कैंडिडेट हो तो, ठीक है। एज रिलैक्सेशन मिलेगा दोस्तों, एससी एसटी को पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी को तीन साल का, पीडब्ल्यूडी यूआर कैंडिडेट को दस साल का, पीडब्ल्यूडी ओबीसी कैंडिडेट को तेरह साल का, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी को पंद्रह साल का, ठीक है। एक्स सर्विसमैन को तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। Defence personnel disable in the operation during hostilities with the foreign countries, जो डिफेंस पर्सनल है डिसेबिलिटीज से है उनकी फैमिली से अगर कोई है तो defence personnel disabled in the operation during hostilities with any foreign country, अगर डिफेंस पर्सनल से कोई डिसेबिलिटी है जो फॉरेन कंट्री से, वो S C S T caste का है तो उनको आठ साल का मिलेगा। यानी डिफेंस पर्सनल जो ऑपरेशन में गोली लगी हो, इंजरी आई हो ऑन ड्यूटी में, तो आप लोगों के लिए एस सी एस टी हो तो आठ साल के लिए और जनरल यूआर के लिए तीन साल, ठीक है। Central government employee, central government civilian employee, जितने सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी सिविलियन एम्प्लॉई है और जिन्होंने लगातार तीन साल रेगुलर सर्विस के हैं उनको अप टू चालीस ईयर तक अप्लाई कर सकते हो। Central government civilian employee वो have not less than three year, जिन्होंने तीन साल से कम समय, सॉरी फ्रेंड्स, ले, सॉरी रेगुलर तीन साल से नौकरी कर रहे हो लेकिन कास्ट में एस सी एस टी हो तो आपको फोर्टी फाइव ईयर तक आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अगर आप विडो यानी विधवा, डिवोर्स्ड वुमेन हो जिनका डिवोर्स हो चुका है, अथवा वुमेन जो कि जुडिशियरी यानी कानूनन तरीके से सेपरेट हो गया है और अभी तक शाद दोबारा से शादी नहीं किया है तो उनको मैक्सिमम पैंतीस साल तक आप अप्लाई कर सकते हो। और अगर इस इस प्रकार महिला आप हो और आपका कास्ट एस सी एस टी है तो आप चालीस ईयर तक अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों आप लोगों को एज रिलैक्सेशन मिल चुका है, ठीक है, एज लिमिट एज रिलैक्सेशन मिल चुका है।
अब है दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आप लोगों को डेट मिल चुका है, एज लिमिट मिल चुका है, सैलरी मिल चुका है, एज रिलैक्सेशन मिल चुका है, अभी क्वालिफिकेशन, ठीक है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं qualification data entry operator grade A जिनका पोस्टिंग होगा, ठीक है। अभी देखिए वहाँ पर वैकेंसी देखा था, लेकिन यहाँ पर पोस्टिंग का का होगा किस डिपार्टमेंट पर आप देख सकते हो। Data entry operator grade A का जो पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर का, इनका पोस्टिंग होगा ministry of consumer affairs and food and public distribution and ministry of culture, दो मिनिस्ट्री में आपका पोस्टिंग होने वाला है, ठीक है। और आपको qualification grade A, data entry operator grade A का क्वालिफिकेशन चाहिए, आपको ट्वेल्व पास होना चाहिए साइंस स्ट्रीम में, ठीक है। नॉर्मल जो ट्वेल्व पास हो आर्ट्स स्ट्रीम में या फिर कॉमर्स स्ट्रीम में अप्लाई नहीं कर सकते, याद रखिएगा ये बात, बाद में मुझे कमेंट करके मत पूछिएगा। जो लोग ग्रेड जो data entry operator grade A post के लिए अप्लाई करेंगे आपको साइंस स्ट्रीम में ट्वेल्व पास होना चाहिए और मैथमेटिक्स साइंस स्ट्रीम में मैथमेटिक्स मास्ट आपका होना ही चाहिए, ठीक है। उम्मीद है समझ गए होंगे। उसके बाद एल डी सी जे एस जो पोस्ट है and data entry operator grade A, ये जो पोस्टिंग होगा दोस्तों, ये जो पहले वाला बोला गया था ministry of consumer affairs food and public distribution and ministry of culture, ये दोनों डिपार्टमेंट को छोड़ के बाकी जगहों पे इसका पोस्टिंग होने वाला है, अन्य जगह में पोस्टिंग होगा। ये दो मिनिस्ट्री छोड़ के बाकी कोई भी आपका पोस्टिंग हो सकता है, ये एलडीसी और डाटा एंट्री ऑपरेटर पोस्ट के लिए। दोस्तों इसके लिए जो पोस्ट चाहिए होगा ये दो डिपार्टमेंट को छोड़ के बाकी जहाँ पर आपका होगा। यहाँ पर candidate must have twelfth standard और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, यानी इस पोस्ट के लिए जो एलडीसी और data entry operator grade A जिनका posting ministry of consumer affairs और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर में नहीं होगा, वो नॉर्मल ट्वेल्व पास होने से भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर आप मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स में अगर नौकरी करना चाहते हो तो आपको साइंस स्ट्रीम में ट्वेल्व पास होना चाहिए। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। और कैंडिडेट का जो ये क्वालिफिकेशन लेना है वो एक अगस्त 2004 के अनुसार ट्वेल्व पास होने से होगा, ठीक है। ये है आपका क्वालिफिकेशन। यहाँ पर how to apply, आप किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर चाहे तो आप लोग इंस्ट्रक्शन फॉलो करके भी अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर बोला गया all candidate wish to apply response to this notice and have not generated their one time registration यानी ओ टी आर। दोस्तों आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, जिन्होंने वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वन टाइम रजिस्ट्रेशन का जो नंबर मिलेगा आपको, ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए आपको S S C dot gov dot in website में जाना है। वन टाइम रजिस्ट्रेशन करके जो नंबर आपको मिलेगा ओ टी आर का, वो नंबर आपको फॉर्म फिलअप करते वक्त बैठाना पड़ेगा, ठीक है। याद रखिएगा वो नंबर आपसे सही सही से ले लीजिएगा। बाकी इंस्ट्रक्शन आप लोग यहाँ से थोड़ा फॉलो करके देख लीजिएगा किस प्रकार से फोटो का साइज़ क्या देना पड़ेगा क्या नहीं देना पड़ेगा, सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। पे दिया हुआ किस प्रकार से अप्लाई करना होगा, कैसे नहीं करना होगा।
देखिए यहाँ से एक पॉइंट बता देता हूँ दोस्तों, नाइन पॉइंट जो फोर का पॉइंट है, candidate required to upload the scan signature. आपका स्कैन सिग्नेचर आपको एप्लीकेशन में देना पड़ेगा इन जे पी ई जी अथवा जे पी जी फॉर्मेट में, और इसका साइज क्या होगा टेन टू ट्वेंटी के बी, ठीक है। इमेज डायमेंशन, इमेज का जो साइज होगा ऑफ द सिग्नेचर, जो आपका सिग्नेचर का जो डायमेंशन का जो साइज होगा वो होगा अबाउट फोर सेंटीमीटर वाइड, यानी चौड़ा फोर सेंटीमीटर और टू सेंटीमीटर हाइट, ठीक है, length and height four by two centimetre का बीच में आपका आपको सिग्नेचर करना है, ठीक है, दे दिया है। उसके बाद आते हैं दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी में। एप्लीकेशन फ़ी सौ रुपया देना पड़ेगा, हंड्रेड रुपया। महिला, एस सी, एस टी और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को एप्लीकेशन फ़ी की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। और ये जो fee can be paid only through BHIM U P I अथवा नेट बैंकिंग, ठीक है, अथवा by using Visa Master card अथवा मेस्ट्रो अथवा रुपे कार्ड अथवा डेबिट कार्ड्स, यानी आपको ऑनलाइन के थ्रू ही पेमेंट करना होगा, ठीक है। Online can be paid by आपको आठ मई 2024 से पहले आपको 24 तक ये ऑनलाइन का जो एप्लीकेशन फ़ी है वो आपको जमा करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर एप्लीकेशन करेक्शन विंडो खुलेगा दस और ग्यारह मई को, ठीक है। यहाँ पर भी कुछ शर्त था दोस्तों, जैसे कि देखिए ये इलेवन पॉइंट फोर का जो ऑप्शन है, आप, आपको करेक्शन के लिए दो सौ रुपया देना पड़ेगा। अगर आप करेक्शन करना चाहते हो, गलती हो जाता है तो आपको दो सौ से पाँच सौ रुपया लग सकता है। देखिए ये कॉलम आप लोग पढ़ के देख लीजिएगा, ठीक है। ये हो गए आगे अभी दोस्तों एग्जाम सेंटर। मैं दोस्तों एग्जाम सेंटर इतना पढ़ के नहीं बता सकता, मैं धीरे धीरे वीडियो को ऊपर की तरफ कर रहा हूँ, आप लोग ये एग्जाम सेंटर देख लीजिएगा कि स्टेट में किस कहाँ पर एग्जाम सेंटर होगा, ठीक है, कहाँ पर क्या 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 एग्जाम सेंटर होगा आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, देख लीजिएगा। देखिए दोस्तों बहुत सारे सेंटर है, मैं इतना पढ़ के बताना चाहता तो सेंटर बोलने में ही मुझे पंद्रह बीस मिनट लग जाएगा, तो इससे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा। अभी जो आता है दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस, तो स्कीम ऑफ एग्जाम, एग्जाम का जो दो पैटर्न है tier one and tier two, ठीक है, ये देख सकते हैं selection scheme of examination tier one and tier two. यहाँ पर आप देख सकते हो स्कीम ऑफ जो टायर वन एग्जाम का किस प्रकार से होगा, part one, part two, part three, part four. Part one में इंग्लिश बेसिक नॉलेज पच्चीस एम सी क्यू पचास मार्क, ठीक है, हर क्वेश्चन दो मार्क का होगा।
जनरल इंटेलिजेंस पच्चीस एम सी क्यू पचास mark, question quantitative aptitude पच्चीस एम सी क्यू पचास मार्क, जनरल अवेयरनेस पच्चीस एम सी क्यू पचास, यानी सौ एम सी क्यू दो सौ मार्क का एग्जाम होगा, ठीक है। और आप लोगों को एग्जाम का जो ड्यूरेशन मिलेगा वो सिक्सटी मिनट मिलेगा, एट्टी मिनट मिलेगा। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो आपको बीस मिनट ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। ये है आपका टायर वन का जो एग्जाम पैटर्न है, ठीक है। There will be negative marking point five, ठीक है। यहाँ पर आपको पॉइंट फाइव नेगेटिव मार्किंग है, ये देखिए point two five negative marking है दिया हुआ है, पॉइंट फाइव यानी हाफ मार्क काटा जाएगा। आपके एक गलत जवाब के लिए हाफ मार्क काटा जाएगा, दो गलत जवाब के लिए एक मार्क काटा जाएगा। Tier one examination will be consider objective type multiple choice type question होगा। और दोस्तों क्वेश्चन पेपर हिंदी और इंग्लिश में होगा, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों में ही होगा, जो आपकी पसंद है आप वही पेपर चूज कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट अभी दोस्तों है scheme of examination tier examination two. Examination two में, टायर टू में क्या क्या होगा, सेक्शन वन, सेक्शन टू, यहाँ पर दो सेक्शन है और सेक्शन में सब्जेक्ट होगा। सेक्शन वन में module one mathematical mathematical abilities यानी मैथमेटिक्स जो गणित का एग्जाम होगा। उसके बाद मॉड्यूल टू, सेक्शन ए में मॉड्यूल टू में रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस दो पार्ट होगा, जिसमें मैथमेटिक्स होगा थर्टी मार्क्स का, रीजनिंग होगा थर्टी मार्क्स का, total sixty mark. Maximum mark तीन मार्क करके मिलेगा। टायर टू एग्जाम में दोस्तों तीन मार्क करके दिया जाएगा, तो, तो सिक्सटी क्वेश्चन के लिए एक सौ अस्सी mark, three into sixty into three यानी एक सौ अस्सी मार्क का मिलेगा। और टाइम मिलेगा आप लोगों को एक घंटा ईच सेक्शन, यानी हर सेक्शन के लिए आप लोगों को एक घंटा मिलेगा, ठीक है। सेक्शन वन में ये गया पहला सेक्शन जो सिक्सटी मार्क का एग्जाम होगा, वहाँ पे आपको एक घंटा मिलेगा। उसके बाद आप आते हैं दोस्तों, ये देखिए सेक्शन टू, सेक्शन टू में आप लोगों को यहाँ पर भी सिक्सटी मार्क है। सेक्शन टू में मॉड्यूल वन में इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन चालीस मार्क का और जनरल अवेयरनेस ट्वेंटी मार्क का, sorry friends twenty M C Q, total sixty M C Q आप लोगों को मार्क्स मिलेगा सिक्सटी इंटू थ्री वन यानी एक सौ अस्सी मार्क। यहाँ पर जो टाइम मिलेगा आप लोगों को दोस्तों वो वन आवर एंड बीस मिनट मिलेगा एक्स्ट्रा आवर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को, ठीक है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को बीस मार्क बीस मिनट एक्स्ट्रा मिलेगा। उसके बाद है दोस्तों सेक्शन थ्री। सेक्शन थ्री में जो section one two hour fifteen minute total, total exam में इसको बात किया गया अलग अलग से। सेक्शन थ्री में सब्जेक्ट सेक्शन थ्री में module one computer knowledge test होगा। कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल पंद्रह एम सी क्यू आएगा, जहाँ पर फोर्टी फाइव मार्क्स है। आप लोगों को कंप्यूटर नॉलेज के लिए फिफ्टीन मिनट मिलेगा, ट्वेंटी मिनट एक्स्ट्रा मिलेगा पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को, ठीक है। अभी आते हैं दोस्तों सेक्शन टू में। सेक्शन टू में जो session two, I am very sorry, session two जिसमें सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री में मॉड्यूल टू, मॉड्यूल टू में स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट होगा आपका, ठीक है, जिसमें पार्ट वन, पार्ट ए में होगा स्किल टेस्ट फॉर डीईओ यानी data entry operator, ministry, ministry जो मेंशन किया गया था वो मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स, ये दोनों के लिए जो साइंस स्ट्रीम में ट्वेल्व पास वालों है उनके लिए है पार्ट ए, और जो लोग नॉर्मल है पार्ट बी, जो लोग नॉर्मल ट्वेल्व पास से है उनके लिए पार्ट बी का टेस्ट होगा, ठीक है। Skill test, data entry operator, except वो मिनिस्ट्री छोड़ के, ठीक है, पार्ट वन पार्ट बी दोनों के लिए दो अलग अलग स्ट्रीम है। यहाँ पे मार्क्स यहाँ पर कितना होगा, क्वेश्चन कितना होगा नहीं दिया गया है, ठीक है। आप लोगों को ये कंप्यूटर टेस्ट के लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए पंद्रह मिनट मिलेगा, पीडब्ल्यूडी को बीस मिनट एक्स्ट्रा मिलेगा, पार्ट बी के लिए भी सेम। और पार्ट सी में दोस्तों typing test for LDC JSA, ठीक है, ऊपर का जो टाइपिंग था, ऊपर का जो स्किल टेस्ट था वो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए था, और नीचे है यहाँ पे सेशन टू की जो पार्ट सी में टाइपिंग टेस्ट होगा एलडीसी और जेएसए पोस्ट के लिए, यानी ठीक है, इसमें एलडीसी पोस्ट के लिए आपको टाइम मिलेगा दस, दस मिनट और पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा मिलेगा पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को, ठीक है, including the following section having two module each. यहाँ पर मॉड्यूल आप लोगों ने देख लिया है, वहाँ पर अगर कंफ्यूजन रहता है मॉड्यूल फिर से यहाँ पर भी दिया गया है। सेक्शन वन में module one, module two, mathematical abilities, reasoning intelligence. Section two में module one, module two, module one में English language and comprehension, module two में जनरल अवेयरनेस, सेक्शन थ्री में कंप्यूटर नॉलेज टाइपिंग टेस्ट और मॉड्यूल टू में स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे, नहीं तो अपने हिसाब से भी आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो अगर मेरी बात आप लोगों को समझने में प्रॉब्लम हो तो। दोस्तों वीडियो कैसे लगता है नहीं लगता है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोगों को जिस तरह से प्रेजेंट करता हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगता है कि नहीं, कैसे करने से अच्छा होगा आप लोग सुझाव दे सकते हो। दोस्तों यहाँ पर जो टायर टू का जो एग्ज़ाम होगा, जो टाइपिंग और स्किल टेस्ट है, ये टाइपिंग स्किल टेस्ट को छोड़ के बाकी सभी test multiple choice type question होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए बोला गया है it will be mandatory for the candidate to qualify all the section, all the sections of tier two, यानी टायर टू में जितना भी सेक्शंस है सभी सेक्शन में आपको पास होना होगा। अगर अपने ये जो तीन सेक्शन है अलग-अलग टायर टू में, ये अगर किसी भी सेक्शन में आप फेल हो जाते हो तो आप एलिमिनेट हो जाओगे, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पर भी टायर टू का भी क्वेश्चन पेपर हिंदी और इंग्लिश में सेट होगा, सिवाय इंग्लिश का पार्ट को छोड़ के। इंग्लिश का पार्ट तो इंग्लिश ही है, ठीक है।
उम्मीद है समझ गए होंगे आप लोग। थोड़ा डिटेल्स आप लोग पढ़ के देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए module two of section three, section three का जो जो स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट है उसके बारे में कुछ हिदायत दिया गया है यहाँ पर। Module two of section three include conducted the skill test and typing test section two on the same day. एक ही डेट में आपका ये स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। ये आप लोग थोड़ा डिटेल्स यहाँ से आप लोग पढ़ के देख लीजिएगा। ये देखिए स्किल टेस्ट और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो क्वालिफिकेशन स्किल चाहिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो लोग मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट पे, जो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर में नौकरी करेंगे, आप लोगों को जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो स्पीड होना चाहिए, the speed of the fifteen thousand key duplication per hour on computer. Computer में एक घंटे में आपको पंद्रह हज़ार वर्ड आपको टाइप करना आना चाहिए, ठीक है। बाकी का डिटेल्स थोड़ा आप लोग पढ़ के देख लीजिएगा। वीडियो ऑलरेडी दोस्तों उन्नीस मिनट का हो चुका है। और पैरा पार्ट बी में जो स्किल टेस्ट लिया जाएगा data entry operator grade A, जो मिनिस्ट्री को छोड़ के नॉर्मल जो ट्वेल्व पास पोस्ट के हो, ट्वेल्व पास हो अन्य स्ट्रीम से, साइंस स्ट्रीम को छोड़ के, उनके लिए दोस्तों डाटा एंट्री ऑपरेटर आठ हज़ार वर्ड एक घंटे में आपको कंप्यूटर में टाइप करना होगा, ठीक है। जो लोग मिनिस्ट्री में टाइप करेगा उनको दो गुना टाइप करना पड़ेगा, पंद्रह हज़ार वर्ड, और इनको आठ हज़ार वर्ड। आप समझ सकते हो ना कितना टफ होगा, इसलिए बाकी का डिटेल्स आप थोड़ा यहाँ से पढ़ सकते हो। आजकल इतना पढ़े लिखे सभी लोग हो, ठीक है। उसके बाद आएगा टाइपिंग टेस्ट। ये देखिए जो एलडीसी पोस्ट के लिए, ये ऊपर वाला गया है डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, अभी है टाइपिंग टेस्ट फॉर अदर्स जो एलडीसी कम जैसे पोस्ट के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो जो टाइपिंग टेस्ट होगा हिंदी अथवा इंग्लिश में। The medium of the typing test will be Hindi अथवा इंग्लिश, कोई भी the candidate will have to opt the medium of typing test. आप चूज कर सकते हो, बोला गया है आप चूज कर सकते हो आप किस मीडियम से टाइप करना चाहते हो। ये बहुत ही अच्छा हुआ है, आइदर हिंदी अथवा इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश में से किसी भी एक चुनना है, आप किस टाइपिंग टेस्ट किस भाषा में देना चाहते हो, ठीक है। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है the choice of the typing test given the candidate online application form shall be treated in the final and no chance in the medium of typing test will be entertain later. जो टाइपिंग टेस्ट जो चॉइस आप आपका जो फॉर्म फिलअप करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते वक्त आपको ये चॉइस आएगा, आपको किस भाषा में टाइपिंग टेस्ट जब आएगा किस भाषा में आप ये एग्जाम देना चाहते हो। आप जो भाषा चूज करोगी याद रखिएगा आपको उसी भाषा में ये एग्जाम लिया जाएगा। आप एग्जाम देने के बाद हॉल में जाके ये नहीं बोल सकते कि मुझे हिंदी में नहीं इंग्लिश में देना है, या फिर इंग्लिश में नहीं मुझे हिंदी में देना है, ऐसा नहीं होगा। जो आप चूज करेंगे इसलिए सोच समझ के फॉर्म फिलअप करते वक्त लिखिएगा आप एग्जाम किस भाषा में देना चाहते हो, ठीक है।
यहाँ पर आपका जो स्पीड चाहिए, कैंडिडेट फॉर इंग्लिश मीडियम, जो लोग इंग्लिश टाइप करना चाहते हो English typing speed 35 word per minute आपको होना चाहिए, और जो लोग हिंदी टाइप करना चाहते हैं वो उनको 30 वर्ड पर मिनट आपको टाइप करना होगा। और यहाँ पर दिया गया है about at about ten thousand fifty hundred per hour आपको कंप्यूटर में टाइप करना होगा अगर इंग्लिश टाइप करेंगे, और अगर आप हिंदी टाइप करेंगे तो 9000 वर्ड आपको एक घंटे में कंप्यूटर में टाइप करना आपका आना चाहिए, ठीक है। उम्मीद है आपको मिल गया होगा। The speed of the adjust the accuracy the computer given to the next passage of ten minute. यहाँ पर जो पैसेज के लिए आपको 10 मिनट दिया जाएगा, ये जो लंबा पैसेज आपको एक दिया जाएगा कंप्यूटर में टाइपिंग के लिए, उसके लिए आपको 10 मिनट मिलेगा। बाकी का थोड़ा डिटेल्स आप लोग पढ़ लीजिएगा, जितना मैं मोटे तौर पर है मैं आप लोगों को दे दिया, ठीक है। अभी आते हैं दोस्तों सिलेबस में, ठीक है। ये देखिए सिलेबस, ये है दोस्तों सिलेबस ते-, तेरह पॉइंट थर्टीन पॉइंट टेन जो syllabus, indicative syllabus tier one exam. Tier one exam में दोस्तों मैं मेन मेन स्ट्रीम बोल के जाऊंगा, बाकी आप लोग पढ़ के देख लीजिएगा क्या क्या पढ़ना है। देखिए इंग्लिश लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज में आपको पढ़ना होगा spot the error, fill in the blank, synonyms, homonyms, antonyms, spelling, detecting mistake spell word, idiom and phrase, one word substitution, improvement of sentences, active and passive voice of verb. हाँ, ये सब आप लोग थोड़ा वीडियो को पोस्ट करके देख लीजिए क्या क्या पढ़ना। जनरल इंटेलिजेंस, जनरल इंटेलिजेंस के अंदर क्या क्या आपको पढ़ना होगा देख सकते हैं, मतलब रीजनिंग, जनरल इंटेलिजेंस मतलब रीजनिंग टाइप, ठीक है। क्या क्या पढ़ना होगा आप देख सकते हैं, वीडियो को पोस्ट करके देख लीजिएगा, ये देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथमेटिक्स, उसमें नंबर सिस्टम, उसके बाद फंडामेंटल एरिथमेटिकल ऑपरेशन, इसमें क्या क्या पढ़ना होगा, एल्जेब्रा, उसके बाद जियोमेट्री, उसके बाद मेंसुरेशन, उसके बाद ट्रिगोनोमेट्री, उसके बाद स्टैटिस्टिकल चार्ट्स, ठीक, ठीक है। ये सब आपको मैथमेटिक्स में करना होगा। दोस्तों जून जुलाई को एग्जाम होने वाला है, आपके पास बहुत ही अच्छा टाइम है, आज से पढ़ाई शुरू कीजिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, क्योंकि ऑल इंडियन बेसिस एग्जाम है दोस्तों। कैंडिडेट बहुत ही ज़्यादा होगा, बहुत ही क्वालिफाइड स्टूडेंट होगा, इसलिए आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कीजिए अगर आप नौकरी पाना चाहते हो तो, ठीक है ना। उसके बाद जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस से आपको क्या क्या पढ़ना होगा आप यहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। दोस्तों ये जनरल अवेयरनेस वाला पार्ट मैं आप लोगों को थोड़ा बोल देता हूँ, नहीं तो आप लोगों को समझने में दिक्कत हो जाएगा। ये क्वेश्चन जो डिजाइन किया जाएगा जनरल अवेयरनेस का, वो आपको एनवायरनमेंट यानी आपके चारों तरफ से रिलेटेड जितना भी जीके होते हैं, नॉर्मल जीके, उसके रिलेटेड होगा। और उसके बाद करंट इवेंट यानी जो आजकल को साइंटिफिक करंट इवेंट, जितने भी साइंटिफिक रिसर्च होते हैं, जैसे कि चंद्रयान, डीआरडीओ का आविष्कार, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल का आविष्कार, इस तरह का जितना भी करंट इवेंट है, एक्सपेरिमेंटल साइंटिफिक एस्पेक्ट जो विज्ञान की परिप्रेक्ष्य में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऐसा करंट इवेंट आप लोगों को ज़्यादा ध्यान देना है, वो आप लोगों को पढ़ना होगा। उसके साथ साथ the test will be also included Questions relating to India and its neighbouring countries, यानी आपको क्वेश्चन आएगा इंडिया और इंडिया के आसपास के जो नेबरिंग कंट्री है, जो सात कंट्री है, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव्स और पाकिस्तान रिलेटेड, इस तरह का कंट्री से आपको पढ़ना होगा। खास करके India specially pertaining to history, history, culture, geography, economic sense, general policy and scientific research, ठीक है। खास करके इंडिया का ध्यान देना है और बाकी का जो अदर कंट्री है उनका जियोग्राफिकल एरिया वो किस तरह अवस्थित है, उनका प्राइम मिनिस्टर, राष्ट्र प्रेसिडेंट कौन है, जियोग्राफिकल एरिया क्या है, ठीक है ना, ये सब आप लोगों को जान लेना होगा। और बाकी का जो हिस्सा है इंडिया में ही ज़्यादा ध्यान देना है। उसके बाद दोस्तों सिलेबस फॉर टायर टू, ये जो टायर वन का सिलेबस आप लोगों को मिल गया, ये टायर टू का सिलेबस, इसमें मॉड्यूल वन, सेक्शन वन का जो मॉड्यूल वन है, मॉड्यूल वन मैथमेटिकल एबिलिटीज, देखिए इसमें आपको नंबर सिस्टम, दोस्तों टायर टू एग्जाम का सेक्शन वन का जो मॉड्यूल वन है मैथमेटिकल एबिलिटीज, इससे आपको पढ़ना होगा। दोबारा से इसलिए पढ़ना कर दोस्तों, मैंने वीडियो को पोस्ट किया था, कहाँ तक मैंने बोला था भूल गया था। वो नंबर सिस्टम पढ़ना होगा आपको, न्यूमेरिकल मैथमेटिकल एबिलिटीज है। उसके बाद फंडामेंटल एंड एरिथमेटिकल ऑपरेशंस, उसके बाद अलजेब्रा, इसमें क्या क्या आता है आप लोग पढ़ लीजिएगा, geometry, mensuration, trigonometry, statistics and probability, ये आपको पढ़ना होगा। और सेक्शन वन का मॉड्यूल टू में रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस, इससे आपको क्या क्या पढ़ना होगा यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या है इसमें। Question barbell type, question analogies, analogy, symbolic operation, symbolic number analogy, trends, figural analogy, figure दे देगा, इसको एनालॉजी करना है, बॉक्स वगैरह जितना भी आता है, शेप, और इसके लिए आपको कोचिंग लेना पड़ेगा दोस्तों। कोचिंग सेंटर में आप जाएंगे तो आपको ये उनके पास ये सब एकदम स्टेप बाय स्टेप सब कुछ है, मिल जाएगा आप लोगों को। आप ऐसे आसानी से किताब पढ़ के समझ नहीं सकते, दिक्कत होगा, समझ सकते भी सब हो भी सकते हैं, समझ जाओ, लेकिन दिक्कत होगा बहुत, ठीक है। आप ऐसा, उसके बाद आप ऐसे देखिए मॉड्यूल वन सेक्शन टू का, ये गया था सेक्शन वन, अभी सेक्शन टू का जो मॉड्यूल वन है English and comprehension, English language जो स्टेट्स होगा इससे कॉम्प्रिहेंशन होगा, किस प्रकार से होगा आप यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है। कैसे कैसे क्वेश्चन होगा, fill in the blank, synonym, homonym, antonym, spelling, detecting, spotting error, कहाँ पे गलत हुआ है, लाइन पे चूज करना है, ठीक है, जो चूज पैसेज लिखना है। सेक्शन टू का मॉड्यूल टू में जनरल अवेयरनेस, देखिए जनरल अवेयरनेस में आपको क्या क्या पढ़ना होगा आप ऐसे देख सकते हैं। उसके बाद मॉड्यूल वन सेक्शन थ्री का, ये सेक्शन टू खत्म हो चुका है, अभी सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री का मॉड्यूल वन जिसमें कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी पेपर वन, ठीक है, पेपर वन कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के कंप्यूटर बेसिक, बेसिक में क्या क्या आता है अब देखिए, organisation of the computer, central processing unit, CPU, Input output device, computer memory, memory organisation, ये सब पढ़ना होगा। उसके बाद सॉफ्टवेयर, उसके बाद working with internet and emails, जो कि आजकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Email working, basic, basic of networking and cyber security, ये आपको पढ़ना होगा। ठीक है दोस्तों, ये है आपका सिलेबस। दोस्तों आप लोगों को सिलेबस भी मिल गया। ठीक है, एग्जाम पैटर्न सिलेबस किस प्रकार से होगा मिल गया। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को चाहिए होगा एज ए आईडी प्रूफ के तौर पे, जो आपकी एप्लीकेशन के साथ आपको सबमिट करना, Aadhaar card, voter ID, driving licence card, इसमें से कोई भी है। ठीक है, ये सब दिया हुआ है, देख लीजिएगा। देखिए दोस्तों, नोटिफिकेशन 87 पेज का है। जितना मोटे तौर पर डिटेल्स आपको चाहिए था, जिसमें डेट्स चाहिए होता है, वैकेंसी चाहिए होता है, एज लिमिट, रिलैक्सेशन, क्वालिफिकेशन, एग्जाम किस प्रकार से होगा, सिलेबस क्या है, वो आपको मेन दरकारी है, एप्लीकेशन फ़ी किस प्रकार है पूरा दिया हुआ है। जितना डिटेल्स मैंने देना था मैं यहाँ पर आप लोगों को भर दिया। जो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर में नौकरी करना चाहते हो डाटा एंट्री ऑपरेटर के तौर पे, आपको साइंस स्ट्रीम में ट्वेल्व पास होना होगा और बाकियों की पोस्ट के लिए आप नॉर्मल ट्वेल्व पास होने से आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, कोई कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए। तो बाकी डिटेल्स दोस्तों आप लोग तो कृपया थोड़ा कष्ट उठाइएगा और पढ़ लीजिएगा। सिग्नेचर अब जब स्कैन करके सिग्नेचर दोगे एप्लीकेशन में, इसका फॉर्म क्या होगा वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। ठीक है, अगर आपको लगता है कि दोस्तों दिन भर आप लोगों के लिए मेहनत करके नोटिफिकेशन लाता हूँ, मेहनत करता हूँ, तो प्लीज़ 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 आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। और ये जो नोटिफिकेशन का लिंक है, ये नोटिफिकेशन का लिंक और ऑनलाइन अप्लाई का जो लिंक है वो आप लोगों के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पर अवेलेबल है। टाइटल के नीचे मोर ऑप्शन में दो बार क्लिक करेंगे तो आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक भी मिल जाएगा। आप लोग चाहे तो अप्रैल महीने का, मार्च महीने का सभी नोटिफिकेशन देख सकते हो। मेरी तरफ से आप लोगों के लिए शुभकामनाएं। दोस्तों ये देखिए, देखते देखते यहाँ पर आ गया मोड ऑफ सिलेक्शन, यहाँ पर देखिए पास मार्क आ गया। ठीक है, ये देखिए पास मार्क है, minimum qualifying mark tier one के लिए, tier one, tier one and section one, section two का module one, section three of tier two exam का जो सेक्शन थ्री है, आपको जो पास मार्क है यूआर कैंडिडेट के लिए थर्टी परसेंट पाना होगा, ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव परसेंट और बाकी जितना भी कैटेगरीज है यूआर ओबीसी छोड़ के रिजर्व कैटेगरी उनको ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट होने से आप पास हो जाओगे। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को कट ऑफ मार्क भी मिल गया, बहुत ही अच्छा हुआ। स्किप करते करते मैं ऊपर की तरफ गया, आपको लोगों को कट ऑफ मार्क मिल गया। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से, thank you.
फिर भी कोई दिक्कत होगा तो आप लोग बताइएगा, लेकिन आप लोग मुझे पैरा नंबर दे के मुझे बताना है सर इस पैरा में कितना लिखा है। देखिए, देख रहे हो 17.7, 17.8, क्योंकि नोटिफिकेशन 87 पेज का है। अगर आप अचानक से बोल देंगे सर यहाँ पर मैं समझ नहीं पा रहा हूँ ये कैसे होगा, तो मैं इसको ढूंढने के लिए पूरा 87 पेज पढ़ना होगा। इतना तो मैं पढ़ नहीं सकता दोबारा से, ये तो, ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा मेरे लिए, एक डेढ़ घंटा दो घंटे का काम हो जाएगा। इसलिए अगर आप किसी भी पैरा समझ में नहीं पा रहे हो तो आप पैरा नंबर मुझे इंडिकेट करो, मैं नोटिफिकेशन में जाके वो पैरा नंबर पढ़ के आपको क्लेरिफाई करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए, सब्सक्राइब करके साथ में रहिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। Thank you.